कंगवा मूवी के बाद हमें बेठ था विक्रम टू यारी रोलेक्स मूवी का और हम सबी को पता था कि रोलेक्स मूवी आएगी कंगवा मूवी के बाद लेकिन यहाँ पर तो सूरिया ने हम सभी को दूसरी ख़बर देकर चोका दिया जैसा कि इनकी बरतिदेट डेट पर इन्होंने यूटूब पर एक टीजर अपलोड किया जो की एक मिनट चोटीस पैटीस सिकंड का है और भया इस टीजर को देखने के बाद लगा हमें रोलेक्स फिर से मिल चुके है बात करी इस मूवी के नाम की तो अभी तक इस मूवी का कोई भी नाम नहीं अनाउंसमेंट हुआ है पर इसका टाइटल है सूरिया 44 लेकिन मैं आपको नाम तो नहीं बता सकता है लेकिन मैं आपको बता सकता है इसमें कौन सी एक्टरस होने वाली भले इस टीजर में उस एक्टर का चेहरा ना दिखा लेकिन मैं बता सकता है इसमें कौन सी एक्टरस होने वाली पूजा हैक्ड़े अरे वही पूजा हैकड़े जिनों आला वेकंटे नातन डीजे जैसी मूबी में काम किया है और अपनी एक्टिंग से सभी को अपनी तरफ खीच के रखा है तो भई अपूजा हैकड़े भी कमाल की एक्टरस है और कास्टिंग की बात करें तो कार्थिक सुबराज है तो भई अभी इसके बारे मुझे फुल लॉलेज नहीं है लेकिन जिस तरह से सूरिया का लुक है ये देख कर मुझे रोलेक्स मूबी की याद आने लगी बात करें इस छोटे से टीजर में हमें देखने को मिलता है लेकिन सूरिया एक गुफा से बाहर निकलते हुए नजर में आते हैं जो की गुफा है या फिर ब्रीच ये तो मुझे नहीं पता लेकिन जैसी बाहर निकलते हैं एक धना धन गूली दागते हैं और पीछे गैंग होती है जिस तरह से एनिमल में गैंग होती है रन्बीर कपूर की उसी तरह से इसमें भी गैंग होती है तो भाई सब सुरिया जिस मूबी में काम करते हैं और इसमें सुपर फिप्लूपर हिट होन जाती है क्योंकि सूरिया ने खुद अपने बर्तदे के दिन पर इस टीजर को सियर किया है उसे आप इस मूवी के लिए कितना ज्यादा एक्साइटेट डो कॉमेंट में जरूर बताना कितना बड़ा किरदार है और कितना बड़ा लुक उनको परभावेत करता हुआ आप इस मूवी के लिए कि तना ज्यादा ज्यादा क्या रवर कॉमेंट में जरूर बताना हमारे यूटुब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंडा मिलते एक लिए वीडियो में जेहिंग